पच नहीं रहा है ना? कैसे एक बस्ती का लड़का डॉक्टर बन गया। जैसे एक ड्राइवर का बेटा तो अपनी तकदीर में लिखवा कर लाया था कि उसे सिर्फ ड्राइवर ही बनना है। हम्म। वैसे एक बात बोलूं, मैं तकदीर को नहीं मानता, इसीलिए शायद अपनी मेहनत से अपने दम पर बन गया डॉक्टर। किसी रईस ज़ादे की तरह डोनेशन में खरीदी हुई सीट नहीं थी, अपने मेरिट पर बैठा हूं यहां पर। और अगर अब भी नहीं पच रहा है तो एक काम करता हूं, हाजमे की दवा लिख कर देता हूं, खा लेना। एक फैक्ट और बताता हूं, एक छोटी सी खोली में 10 से 12 लोग रहते थे हम। ऐसे बिलो पॉवर्टी लाइन वालों को अपनी लाइफ का स्टैंडर्ड मेंटेन करने में कम से कम 342 साल लग जाते हैं। ऐसा मेरा नहीं, स्कॉलर्स और स्टडीज़ का कहना है। और मुझे इसी लाइफ में अपना और अपनी बस्ती वालों का स्टैंडर्ड उठाना है। मुझे लाइन को तोड़ना है। कृपया प्रतीक्षा करें, आप कतार में हैं, ये सब नहीं चाहिए। अगर लाइन को तोड़ना गलत है तो गलत सही। और हाँ, अपनी ये हमदर्दी, अपनी दया कि हाय बेचारा गरीब है, ये सब अपने पास रखो, मुझे नहीं चाहिए बॉस, बहुत हुआ। जिंदगी को जीने की बात करते हैं। मेरी गरीबी मेरी ताकत है, और ये बात यहाँ के डॉक्टर्स को बिल्कुल समझ में नहीं आएगी, क्योंकि उन्होंने गरीबी देखी है और मैंने गरीबी जी है। जिंदगी को बचाने का दावा करते हैं ना, अरे जिंदगी होती क्या है ये बात मालूम भी है उनको।